ओम शांति, आप सबको स्वागत है आपका ही YouTube channel seek the soul that truth lies within में। और आज का दिन दार्जिलिंग का बहुत ही ठंडा था, बहुत ही स्नोफॉल हुई, काफ़ी सारे लोगों को मैंने वीडियोस भी शेयर करी। काफ़ी सारे लोगों को लगा कि उन्होंने मिस किया है, लेकिन देखने में तो बहुत सुंदर है, ठंडी भी बहुत ज़्यादा है। बहुत सारे लोगों के लिए तो अच्छा है, आँखों का नज़ारा है, आँखों का जो दर्पणी दृश्य है बहुत सुंदर लगा, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जिनके पास में घर नहीं है, छत नहीं है सर के ऊपर, और हमारे जैसे गर्म करने के लिए हॉट वाटर बॉटल के लिए इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, ना ही हीटर है उसके पास में। तो कृपा करके उनके लिए प्लीज़ प्रे करें, उनके लिए दुआ करें कि उनका जीवन सुखद हो, कोई ना कोई आत्मा आकर के उनकी मदद कर पाए, उनको गर्म रख पाए, उनको किसी न किसी तरीके की सहूलियत मिले, उनको सुख मिले। तो हमें सिर्फ अपने बारे में नहीं औरों के बारे में सोचना बहुत ज़रूरी है, और ये भी एक प्रकार का MEDITATION या एक प्रेयर हो जाता है। तो मैं यही होप करता हूँ कि आप दुआएं करेंगे उन आत्माओं के लिए जो कि बेघर हैं, क्योंकि ये जो शीत लहर है ये सिर्फ भारत में नहीं पूरे विश्व भर में बहुत सारी जगहों पे चल रही है, और बहुत सारे लोग शरीर छोड़ रहे हैं, बहुत सारी आत्माएँ शरीर छोड़ रही हैं जिसको हम डेथ कहते हैं। तो अब समय ज़्यादा न लेते हुए आज का जो ईश्वरीय वरदान है उसको हम आगे लेके चलते हैं। बाबा आज के ईश्वरीय वरदान में हमें सदा ही विजयी समझ करके हर्षित रहने के लिए कहते हैं। परमात्मा मिला तो सब कुछ मिला। इंसान को आज करोड़ मिल जाते हैं, घर दौलत मिल जाती है, तब भी उसको खालीपन महसूस होता है। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि सबसे बड़ा खजाना कौन है? सबसे बड़ा खजाना है कि भगवान कौन है। अगर वो मिल जाए, वो पता चल जाए, तो दुनिया में सबसे बड़ा खजाना मिल जाता है। इसलिए वो हर्षित मुक्ता रहनी बहुत ज़रूरी है। और साथ ही साथ जब हमें परमात्मा का ज्ञान मिलता है और हमें सत्य ज्ञान जब मिल जाता है, हमें अपने कई जन्मों के बारे में वो रहस्य खुल जाते हैं। और ये सृष्टि का चक्र, ये नाटक शुरू कब हुआ है और ये नाटक फिर से परिवर्तन, परिवर्तन कब होगा, मतलब कि कलयुग का अंत कब होगा, जब ये सारे रहस्य पता चल जाते हैं तो हमारे लिए दुनिया में जो भी घटनाएँ होती हैं, जो कुछ भी हो रहा होता है परिवर्तन, वो हमारे लिए नथिंग न्यू बन जाता है। तो उसमें घबराहट नहीं होती, तो हम हमेशा हर्षित रह पाते हैं। तो परमात्मा आज की हेडिंग में कहते हैं, देखिए हम बाबा कहते हैं, सदा विजय की स्मृति से हर्षित रहने और सर्व को खुशी दिलाने वाले आकर्षण मूर्त भवा। तो दुनिया के लोग तो आकर्षित कैसे करते हैं अपनी तरफ? अच्छे कपड़े पहन करके, मेकअप लगा करके, बालों को सजा करके, गहने पहन करके आकर्षित करते हैं, है ना। और परमात्मा कहते हैं कि सच्चा आकर्षण कौन सा है? जो कि इंसान अंदर से, जो आत्मा अंदर से खुश हो, वही आत्मा सबसे आकर्षित है। बाहर चाहे वो दिखने में अच्छी ना हो शरीर के रूप से, लेकिन आत्मा जो सत्य है, जो सदा के लिए है, शरीर तो छूट जाएगा, वो आकर्षित करने वाली है। तो विस्तार में चले, हम कल्प कल्प की विजयी आत्मा हैं।
विजय का तिलक मस्तक पर सदा चमकता रहे। तो आज का हमारा अफर्मेशन कहें या स्वमान कहें, वो क्या है? मैं कल्प कल्प की विजय आत्मा हूँ। और विजय मतलब सिर्फ़ ये नहीं कि जो नौकरी कर रहे हैं उसमें विजय, जो कंपटीशन में बैठे हैं उसमें विजय, कोई एग्ज़ाम पेपर दे रहे हैं उसमें विजय, सिर्फ़ उसकी विजय नहीं, हर परिस्थिति में विजय आत्मा, चाहे कोई भी परिस्थिति आ जाए हमारे जीवन में। फिर बाबा कहते हैं, विजय का तिलक मस्तक पर सदा चमकता रहे तो यह विजय का तिलक औरों को भी खुशी दिलाएगा। अगर आप दुखी आत्मा हैं तो और भी आपके आसपास में दुखी हो जाएँगे। अगर आप असंतुष्ट आत्मा है, कंप्लेन करने वाली आत्मा है, ये हो गया, उसने मेरे साथ में ये कर दिया, उसने मेरे साथ ये कर दिया, तो आप पूरे घर में हलचल ला देंगे। तो परमात्मा कहते हैं, अगर आप खुशनुमा आत्मा है, संतुष्ट आत्मा है, विजयी आत्मा अपने आप को समझते हैं, तो आजू बाजू के लोग भी आपके साथ में खुश रहेंगे, औरों को भी खुशी दिलाएँगे, क्योंकि विजयी आत्मा का चेहरा सदा ही हर्षित रहता है और दुखी आत्मा का चेहरा, असंतुष्ट आत्मा का चेहरा कभी भी सुखी नहीं रहता। वैसे भी देखा जाए तो दुखी आत्मा होती है, उसकी उम्र, शरीर की उम्र जल्दी बढ़ती जाती है, वो जल्दी एजड दिखते हैं। और जो संतुष्ट होते हैं, जिनके पास कुछ भी ना हो लेकिन संतुष्ट है, उनके चेहरे पर चमक रहती है, उनकी आँखों में एक चमक रहती है, वो सदा ही ज़्यादातर यंग रहते हैं। हर्षित चेहरे को देखकर खुशी के पीछे, हर्षित चेहरे को देखकर खुशी के पीछे स्वतः ही सब आकर्षित होते हैं। दुनिया जो सच्ची खुशी को ढूंढ रही है, वो बाहर के रूप, बाहरी चेहरे को देख करके, बाहरी शरीर को देख करके, शरीर के ऊपर की सजावट को देख करके खुश नहीं होते हैं। jealousy होती है ज़्यादातर लोगों को। तो परमात्मा कहते हैं, लेकिन जो हर्षित चेहरे होते हैं उनको देख करके खुशी के पीछे स्वतः ही सब आकर्षित होते हैं। बच्चे के पीछे आकर्षित होते हैं ना, बच्चे के पास में कौन सा चेक है करोड़पति होने का, कौन सा प्रॉपर्टी उसके पीछे लिखी हुई है, है ना। उसको देख करके हर्षित क्यों होते हैं? क्योंकि उसके अंदर किसी के प्रति ना ईर्ष्या, ना घृणा, ना मेरापन, ये मेरा वो तेरा, ना कोई झगड़ा मेरे तेरे का, ना ही किसी प्रकार का उसको ऊंच नीच का भाव किसी के प्रति, ना किसी के साथ में घृणा है उसको, ना ही किसी के साथ में उसको कोई प्रॉब्लम है। वो अपने ही जीवन में खुश है, तो हर कोई उसको देख करके हर्षित होता है क्योंकि उसके अंदर सच्ची खुशी है। लेकिन जैसे जैसे वो बच्चा बड़ा होता है, उसके अंदर देह अभिमान बढ़ता जाता है और वो सोल कॉन्शियस से बॉडी कॉन्शियस, आत्माभिमानी से शरीर के भान में आना शुरू होता है, मेरे तेरे में फंसता जाता है और उसका जीवन और और भारी होता जाता है। और वो भारीपन कहाँ दिखता है? चेहरे पे दिखता है और आँखों में दिखता है। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम फिर से वैसे बच्चे जैसे बन जाएं।
और वो बनने के लिए हमें हमें ये सीखना ज़रूरी है कि हम वो आत्मा हैं, आत्मा थे, आत्मा ही रहेंगे। और शरीर की जो लेयर्स हमने पहनी हुई बहुत सारी बॉडी कॉन्शियस उसको निकालना स्टार्ट करना होगा। फिर बाबा कहते हैं, जब अंत में किसी के पास सुनने का समय नहीं होगा, ये बहुत ज़रूरी है। अंत में मतलब विनाश के टाइम पर, महाविनाश, जिसको महाकाल कहा जाता है, जिसको एपोक्लिप्स कहा जाता है, जिसको कयामत का समय कहा जाता है, वो जो कि बहुत ही निकट है। परमात्मा कहते हैं, जब अंत का समय होगा तो किसी के पास में ये ज्ञान सुनने का टाइम नहीं होगा, ना सेवन डेज़ को करने का टाइम होगा किसी के पास में। तो उस समय आपका आकर्षण आकर्षण मूर्त हर्षित चेहरा ही अनेक आत्माओं की सेवा करेगा। तो उनको एक झलक से ही उनको लगेगा कि इनके पास में क्या है जो कि चारों तरफ़ तबाही हो रही है, भूकंप आ रहे हैं, विनाश हो रहा है, लेकिन यह आत्मा हर्षित क्यों है? क्या चीज़ की इनको, क्या चीज़ की इनको भविष्य में प्रतीक्षा है जो कि अभी का विनाश होते हुए भी उनको दुख नहीं हो रहा है? तो परमात्मा कहते हैं वो हर्षित चेहरा उस समय उनको आभास दिलाएगा कि नई दुनिया आएगी आई, सतयुग आया कि आया, मुक्ति का समय आया कि आया। तो ये सारा ज्ञान क्या है? ये हर्षित होने की ये शक्ति कहाँ से मिल रही है इस ज्ञान से? उसलिए आपको ब्रह्मा कुमारी इसका सेवन डेज़ कोर्स करना बहुत ज़रूरी है। इसी के साथ ओम शांति।